राजस्थान चुनाव को लेकर अलग अलग ज्योतिषियों की अपनी अलग अलग राय है अलग अलग प्रिडिक्शंस हैं। हमारे साथ है विश्वविख्यात ज्योतिषाचार्य पंडित पवन शर्मा जी, उनसे जानते हैं कि राजस्थान में सत्ता का सिरमौर आखिर कौन बनेगा। जी।
नमस्कार विजय जी। पूर्व में भी सब कुछ ग्रहों के अधीन ही होता है और राजस्थान में जिस तरह से अभी जो चुनाव हुआ है, इसका हमने पूरा विश्लेषण ज्योतिषीय गणना के अनुसार किया है, क्योंकि भारतीय ज्योतिष वेदों का नेत्र है। ऐसी स्थिति में हमने ये अनुभव किया कि राजस्थान की राशि भारतीय जनता पार्टी, कांग्रेस एवं अन्य दलों की प्रत्याशियों के सहित उनकी गणना की, तो क्योंकि भारतीय ज्योतिष में इंटरनेशनल एस्ट्रोलॉजी रिसर्च सेंटर ने जिस तरीके का रिसर्च किया है, शोध किया है, उसके अनुसार हम जब देख रहे हैं गोचर लगन के अनुसार, तो राजस्थान की राजनीति का जो रिवाज चल रहा था कि भाई पाँच साल कांग्रेस रहेगी, पाँच साल बीजेपी रहेगी, इस तरीके की जो स्थिति थी वो बड़ी अजीब और गरीब लोगों के बीच में चल रही थी। तो हमने जो प्रिडिक्शन किया है इसमें राजस्थान की राजनीति का नहीं बदलेगा, पाँच वर्ष बीजेपी और पाँच वर्ष कांग्रेस वाली विचारधारा। ये विचारधारा में क्योंकि जब रुझान आएंगे तो बीजेपी की सरकार आ रही है, इसी स्थिति में वसुंधरा राजे संभालेंगी केंद्र की कमान। ये बड़ी चिंता का विषय है, क्योंकि जब राजस्थान में सरकार बीजेपी की बनेगी और तीन साल वो तीन वर्ष तीन बार मुख्यमंत्री नहीं है, तो ऐसी स्थिति में क्या चौथी बार किसका भाग्य खुलेगा? तो पूर्व मुख्यमंत्री जो वसुंधरा राजे बीजेपी का बड़ा चेहरा राजस्थान का है, वो उनका स्थान परिवर्तन योग मुझे नजर आ रहा है। ऐसी स्थिति में वो केंद्र में जा रही है और बहुत सारी स्थिति ऐसी आएंगी जिससे लोग चौंकाने वाले परिणाम आपके सामने आएंगे। तो ये इंटरनेशनल एस्ट्रोलॉजी ने इसमें पूरा लिखा है और आज की इसमें डेट के साथ में हमने इसको पूरा मेंशन किया है। ये जो पेपर है और इसमें कांग्रेस को बड़ी पराजय का सामना करना पड़ रहा है। कोई भी योजना, कोई भी मुद्दा बीजेपी के सामने फीका पड़ रहा है। राजस्थान में कमल खिल रहा है और लगभग 115 से 140 सीटें बीजेपी जीत रही है और इसमें भी कई जो बड़े चेहरे बीजेपी के भगवाधारी हैं वो चुनाव हार भी रहे हैं, लेकिन सरकार जो है वो बीजेपी की बन रही है।